देश के सबसे बड़े नेटवर्क पर आपके साथ मैं हूं मीना शर्मा खबर वो नहीं है जो बताई जा रही है खबर वो है जो छुपाई जा रही है बहुत शोर सुनते थे पहलू में दिल का जो चीरा तो कत्राए खून तक ने निकला बेटी बढ़ाओ का ढोल पीतने वाली सरकार देश की एक बेटी को इंसाफ नहीं दे सकी जिसने देश की बेटियों का मान बढ़ाया उनका सिर्ग गर्व से उंचा कर दिया अमेरिकी राश्रपती को God of Honor देकर सुर्कियों में आई विंग कमांडर पूजा ठाकों ने वायुसेना की नाइंसाफित से नाराज होकर अदालत का दर्वाजा खटखटाया है स्थाई कमिशन की एक अदनी सी मांग वायुसेना को नागवार गुजरी है बेशक बेटी आसमान चू रही है लेकिन सिस्टम का नजरिया आज भी पुरुषवादी ही है सिस्टम में पुरुषवाद है तो सितारों की सोच भी सुकून देने वाली नहीं है देश के लोगों ने जिस सल्मान खान को सिरांखों पर बैठाया बॉलिवुड का बादशा बनाया वो सल्मान भी महिलाओं पर ही अपनी दबंग़ी दिखा रहे है रेप विक्टिम से अपनी थकान की शर्मनाक तुलना से हुई छिछालेदार के बावजूद सल्मान ने माफी मांगने से इंकार कर दिया है लेकिन सियासी गलियारों में महिलाओं पर ही दाव लग रहे हैं कॉंग्रिस ने आज साफ कर दिया कि यूपी में शिला दिक्षित ही उनकी चुनावी नयार की खेवन हार बनेंगी आज ही राहूल गान्धी के आवास पर हुई बैठक में उन्होंने आला कमान से गुरू मंत्र भी हासिल कर लिया कॉंग्रिस के ताबर तोर फैसले की काट ढूणने में बीजेपी के रणनितिकार भी पसीना बाहर रहे हैं पार्टी मुख्याले में अमित्र शान ने आज अपनी नई टीम को लेकर मंथन किया अरुनाचल प्रदेश में सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कॉंग्रिसी खेमा बल्लियां उचल रहा है लेकिन शनिवार यानि 16 जुलाई तक बहुमत साबित करने के राज्यपाल के फर्मान ने नबाम तुकी के होश फाक्ता कर दिये हैं लेकिन केज्रिवाल को 21 जुलाई तक रहत मिल गई है संसदी सचीव के फंदे में फसे केज्रिवाल के 21 विधायकों के किस्मत का फैसला चुनाव आयोग ने 21 जुलाई तक के लिए टाल दिया है और राचनिती खबरों से दूर शिक्षा की बात करें तो आर की चतुरवेड के नए अध्यक्ष होंगे कल ही पीम मोदीनिय स्मृती इरानी की सिफारिश वाले सरवेंद्र विक्रम बहादूर के नाम को नामजूर कर दिया था लेकिन सरहद पार पाकिस्तान में आतंकियों के आका पर लगाम कस्तनी शुरू हो गई है कश्मीर की आड़ में भारत पर व में भी कबूल करना ही होगा और देश की इन तमाम खबरों के बाद रुक करते हैं देश की सियासत का कश्मीर में पिछले छे दिनों से जारी हिंसा में 36 जान अब तक जा चुकी है और 300 से ज़्यादा लोग जखनी हुए हैं कश्मीरी पंडित भी दहशत में हैं तो पड़ो इसकी हसीन वादियों में नफरत का जहर कब खत्म होगा पहाडों पर चिनार है या कि चिनारों के पहाड और धरती पर हर्याले की ऐसी मखमल जैसे कारीगर ने बुनी हो काली खाटियों में फूल जैसे किसी कश्मीरी पेंटिंग के फुलकारियां कश्मीर की यही खुपसूर्टी दुनिया भर के सैलानियों को ललचाती है लेकिन धरती की जननत आज हिंसा की आग में छुलस रही है पहाडों पर बर्फ के धप्पे बची हैं और जमीन पर लहुगे धरती के सीने पर कान रखने की हिंमत नहीं बची है किसी में कुद्रत की इस खुपसूरत नेमत पर बद्नुमा धप्पा लगा है एक आतंकी के एनकाउंटर से भड़ की हिंसा से पिछले छे दिनों में हर तरफ एविश्वास का आंधिरा बढ़ा है फिज़ा में नफरत का जहर खुला है प्रदर्शनकारियों की भीड में अलगावादी और आतंकी अपने नापाप मनसुदों को अंचाम दे रहे हैं सुरक्षा बलों पर पत्थर बाजी और थानों पर आग जिनी जैसे आम बात हो गई है और दहशत के इस आलम में कश्मीरी पंडितों ने भी अपने आबाद आशियाने को अलविदा कहना शुरू कर दिया है जमू में रिलेफ कमिश्नर के आवास पर आज इनी कश्मीरी पंडितों के दर्द की नुमाइंद की हुई प्रवाल है वहां पर फसे होय है वह रो रहे हैं आख वहां पर सेफ्ट नहीं है आख लादो जहां पर जाब करने जाते हैं वह लो पम पर आप पहे हैं। कश्मीर में भड़की हिंसा की इस आग में पड़ोसी पाकिस्तान बेगजी डाल रहा है स्टेट एक्टर से लेकर नॉन स्टेट एक्टर तक हर किसी ने कश्मीर का बेसूरा राग छेड़ दिया है प्योके के मुजफराबाद में चरमपंती संगठन हिजबुल मुजाहिदीन का आका सेद सलाहुदीन बुर्हान को शहीद बता रहा है तो सयुक्त राष्टर में पाकिस्तान के दूथ मलीहा लोधी ने भारत पर कश्मीरियों के दमन का आरोप जड़ दिया है लेकिन पानी जब सर से उपर गुजरने लगा तो भारत ने भी पलटवार किया लेकिन यूएन में भारत की दूथ सायद अकबरू दिन में पाक को जम कर लटाड़ा और सारी दलिलों की हवा भी नेका ली अच्चार बता है for human rights and self-determination. बुद्वार को ही राहिल शरीफ ने एक बैठिक में कश्मीरियों के दमन का मुद्दा उठागर शरीफ को सकते में ला दिया है। लेकिन इन सब का ये मतलब नहीं है कि हम अपने दामन को छोड़ देए। कभी अलगाववादियों की चहेती रही महबुबा मुफ्ती के आवाज अलगाववादी ही क्यों नहीं सुन रहे हैं ये बड़ा सवाल है। तो दाशकों तक देश पर राज करने वाली कॉंग्रेस भी इस समस्या के लिए अप्रधान मंत्री मोधी को का सुरवार क्यों ठहरा रही है। मुझको लग रहा था कि महबुबा जी जान लेंगी कि इनके साथ लेटना बीजेपी के साथ लेटना उसी के समान है जितना की एक सांप के साथ लेटना है काटेगी अब ये बीजेपी सांप उनको काट रही है कश्मीर में। चार अप्रिल दो हजार सोले को जब महभुबा मुफ्ती ने जम्मू कश्मीर का तास संभाला था कश्मीर एनाइटी विवाद में फंसा था छात्रों के बीच का मुद्दा सुलचता उससे ही पहले बारे अप्रिल को हंदवाडा में एक लड़की से छेड़ छाड की अफवा ने इंसा भड़का दी और मई आते आते सैनिक कॉलोनी की जमीन का बुद्दा उठा लेकिन 9 जुलाई को तो चरम पंथियों के पॉस्टर बॉय बुरहान वानी के एनकाउंटर ने हालात को ऐसा बना दिया कि अब जवाब देती नहीं बन रहा है हालात एक बार फिर से इतने खराब हो चले हैं कि सैलानी अब कश्मीर से फाग रही है डल जील में शिकारा चलाने वालों का धंदा मंदा पड़ गया है तो अमन की चाहत एक बार फिर इंतजार कर रही है उम्मीद करते हैं ये इंतजार जल्द ख़त्म होगा देश की बात के लिए इटीवी नेट वर्ट उम्मीद करते हैं कश्मीर में जल्द अमन और शांती काइम होगी बैरहाल आगे बढ़ते हैं दक्षिन अफ्रीकी देश सुडान में भी शांती नहीं है दक्षिनी इलाके में सरकार समर्थक और विदोधियों के बीच जंग छिड़ी हुई है उम्मीद है कि वहां फंसे भारतियों के लिए बचाने के लिए वायुसेना की मदद से चल रहा ऑपरेशन संकट मोचन शुक्रवार यानि कल शाम तक पूरा हो जाएगा हिंसागरस इलाके में तकरीबन छे सो भारतियों फंसे हुए हैं जिनमें जादतर क्रिश्चन मिशनरीस में काम करते हैं कुछ बिजनसमेन हैं कुछ प्राइविट कंपनीज के मुलासिम भारत सरकार इन सब की सलामती के लिए लगातार सुडान सरकार से संपर्क बनाए हुए हैं कई गाइडलाइन्स और हेल्प लाइन भी जारी की गई हैं विद्रोहियों और सैनिकों के बीच कुछ ऐसा ही कुली संखर्ष दक्षिनी सुडान में हो रहा है लेकिन भारत के लिए राहत की खबर है कि वहां रह रहे भारती है अब खुद को अनाथ नहीं समझ रहे जैसा कुवैत में हुआ था जूबा से भारतियों को लेकर लोट रहे विमान की एक ताज़ा तस्वीरें देश्ट में बसे उनके रिष्टेदारों के लिए सुपून की सांसें लेकर आई है वायुसेना के दो C-17 विमान आज सुबे तड़के साउथ सुडान के लिए रवाना हुए थे पहला विमान हिंदुस्तानियों को लेकर जूबा से वापस भारत रवाना भी हो चुका है यमन से 4,000 भारतियों का सफल एयर लिफ्ट करवाने वाले जनरल वीके सिंग इस आउपरेशन को लीड कर रहे है इस बार चुनवाती छोटी है क्योंकि बहुत कम नाग्रिकों को वापस लाना है जूबा से लोगों को लेकर C-17 को पहले युगांडा जाना पड़ रहा है क्योंकि वहाँ विमान में इंधन भरा जाएगा इस काम में तक्रीबन 3 घंटे लगेंगे इसके बाद उडान भरकर वायुसेना का ये विमान शुक्रवार सुभे 6 बचे तिरुवनंत पुरम पहुंचेगा क्योंकि विमान में सवार जावतर भारतिये केरल के ही रहने वाले हैं हमारा पूरा प्रियत्न रहेगा कि हम सबको यहां पर सुरक्षत लेकर रहे हैं और हमेशा अपने देश का जो भरोसा है इस सरकार पर उसको पूरा करें बोध एरक्राफ्ट्स विल फिर्स ट्रावल तो एंटेबी इं युगांड़ा रोजी रोटी कमाने सुडान गए भारतिये अब भी वापस आने को लेकर पशोपेश में है अनुमान के मुताबिक साउथ सुडान में राजधानी जूबा में 300 लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवाया है वापस आने के लिए खबर है कि उनमें से भी कुछ लोगों ने दोहरा मन बनाया हुआ है ऐसे में विदेश मंत्री सुश्मा स्वराज ने उनसे वापस आने की अपील की है दरसल ऑपरेशन संकट मोचन आसमानी फरिष्टा है जो हिफाज़त के लिए हाथ बढ़ा रहा है वक्त रहते हाथ थाम लेने में समझदारी है ये सुडान में रहने वाले लोगों के रिष्टिदारों को भी समझ लेना चाहिए जान है तो जहान है इस बात की एहमियत आज जादा बढ़ गई है क्योंकि दुनिया के नक्षे पर भुगोल अब इतिहास की बात बच चुका है नई सोच का नतीजा है कि प्रधान मंत्री को सुनने दूसरे देशों में भी भारतियों की भीड उमड रही है सिर्फ आर्थ व्यवस्था और कारोबार की सोच से आगे निकल कर अब देश प्रवासी भारतियों से अपने पन के रिष्टे जोड रहा है जिस कॉन्फिटेंस के साथ जनरल वीके सिंग इस एरलिफ्ट मिशन पर रवाना हुए है उसमें ये संदेश छिपा है कि मा और मात्री भूमी कभी पराई नहीं होती देश की बात के लिए एटीवी नेटपर्प और यहां एक छोटा सब ब्रेक लेंगे और अब वापिस रुख करते हैं देश की सियासत का क्या प्रियंगा गांधी यूपी कॉंग्रिस की कमान संभालेगी ये सवाल पिछले कई दिनों से देश के सियासी गलियारों से लेकर उतरप्रदेश की सडकों तक चाया हुआ था लेकिन कॉंग्रिस पार्टी ने ना सर्फ सारी अटकलों को विराम लगा दिया बलकि आज है कैतिहासी फैसला भी लिया एलान किया कि शीला दिक्षित मुख्यमंत्री पद की उम्मीदवार होंगी आजादी से लेकर आज तक कॉंग्रिस ने किसी भी चुनाव में मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार की चुनाव से पहले इस तरह से घोशना नहीं की है गौर तलब ये भी है कि युवाओं की पैरवी के नाम पर पूरी राहुल टीम बराने के बाद भी 78 साल की शीला का चहरा क्यों सामने लाया गया और इस पूरी चुनावी रणिती के चानक के बने प्रशांत किशोर वही प्रशांत किशोर जिनके लिए कहा जाता है कि मोदी और नितीश के लिए जीत का रोड मैप तयार किया था लेकिन प्रशांत किशोर यूपी में प्रिय यूपी कॉंग्रेस के अजर सेतिया वरश्च पत्रकार और विजे बहादूर पाथक उत्रप्रदेश में बीजे पी के प्रवक्ता आप तिनों का बहुत-बहुत स्वागत है शुरुवात में राजेश मिर्शा साब आपसी करना चाहूंगे शीला दिक्षित के आने से कितना ब्राहमन वोट आप ले पाएंगे प्रियंका गांधी की प्रियंका गांधी की पसंद है या फिर पीके की सीला दिच्षित जी कांग्रेस पार्टी की पसंद है कांग्रेस के सिर्शनेत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्युत्यु का जन्मानस सिलादी जी को पसंद करता है इसलिए उन्हें खोशित किया गया है कांग्रेस के चीफ मिजे बहादूर पार्टक साहब मैं आपके पास आना चाहती हूं क्या देखते हैं आप कितना फर्क कितने कितनी लीड ले ली कांग्रेस ने आप से सब कुछ रन्नीती साफ ह हो गई उनकी कितनी बड़ी आप लोगों के लिए चुनाती है ये परिशानी है ये कि कांग्रेस ने अपनी कमान हाथ में दे दी है जिन लोगों को देनी है और शीला दिक्षित के नाम पर जिस तरह से कोशिश की जा रही थी आपके द्वारा लगातार जातीगत समीकरण ब बिसात बिशाती कांग्रेस का नेचित पैकेज के रूप में पूरी गोशना कर रही है लेकिन जब वो अपने अध्यष को गोशना करती है तो साथ में चार उपाध्यष भी देती है आज भी जब पैकेज हुआ तो परचार समिति से लेके समनवय समितित तक सारी जिमेदार दे दी गई है उसमें एक सिला दिक्षित जी का विनाम था तो एक तो संदेश केंद्री नेत्वित ने साब दे दिया है जी उत्तर प्रदेश के बारे में फैसले केवल और केवल गांडी परिवार ही लेगा सबकी भूमिकाएं भी तैकर दी है जिस भूमिकाग को अदा करने के लिए लोग उत्तर प्रदेश में सफर कर रहे हैं उसमें नीती पुरानी है नीत इसपस्ट है कि समाजवादी पार्टी की पिछलगू रहना है समाजवादी पार्टी के बी टीम की तरह काम करना है करें में क्यों कि लोकसभा के चुनाओं में चाहे राहुल जी को जीतने की स्थिती आई हो या सोनिया जी की जीतने की स्थिती आई हो दोनों जो पर समाजवादी पार्टी का समर्थन रहा है 17 के चुनाओं के लिए ये रनित बनाई जा रही है और 17 के चुनाओं में अजय सेतिया जी भी बैठे हैं और आप भी समझ रही हैं कि 17 के चुनाओं में जो भी राजी की सरकार होगी अखिले सरकार है तो अखिले सरकार का काम का जनता की कसोटी पर होगा जी उस कसोटी में आगे लिजाएगी आप तक का जो इतिहास है कांग्रिस में बहुत बुरा हाल है पिछले कम से कम दो विधानसवा चुनावों का कांग्रس का अनतिम चेहरा उत्र परदेश में नरायंदा तिवारी थे और आज नरायंदा तिवारी के बाद पहली बार उन्हों ने अपना मुख्य मंतरी प्रजेक्ट किया है और नेम्दा तिवारी ब्रहमन थे और अंतता घूम फिर के इतने सालों के बाद वो फिर ब्रहमन पर आ गए है मुझे लगता है कि यह जो स्ट्रेटजी है कांग्रेस की वो बीजेपी को ज़्यादा टार्गेट करने की है क्योंकि ऐसा माना जा रहा था कि बीजेपी का चेहरा अपर कास्ट का होगा और बीजेपी का चेहरा क्योंकि अपर कास्ट का होगा और वोट बीजेपी की तरफ जादा जा रहा है उसको कैसे रोका जाए कांगस की स्ट्रेटजी इस समय चुनाव जीतने की नहीं लग रही है अलबता बीजेपी को रोकने की स्ट्रेटजी के अंतरगति यह किया गया है लेकिन इससे एक दूसरा मैसेज भी जा रहा है जो उत्रप्रदेश के मद्दाताओं को जाएगा वो मह जाब से हैं पंजाबी परिवार से हैं और उनकी शादी वहां पर उत्रप्रदेश में हुई जी और एक तरह से यह इंपोर्ट किया गया है नेता है शीला दिक्षित तो 15 साल दिल्ली में थी दिल्ली की मुख्यमंत्री थी अब इनको उत्तरप्रदेश में रहने वाला कोई व्यक्ति नहीं मिला तब होने इंपोर्ट किया है शीला दिक्षित को अगर फिर हो जाता है इस अंतिम हतियार का इस्तेमाल उत्रप्रदेश के चुनावों में नहीं करना था या फिर गांधी परिवार एक बार फिर जिम्मेदारी लेने को यहां पर तयार नजर नहीं आया आगर हारते हैं कुछ भी होता है जो सभाविक है हारना तो लगभग वैसे चुनावों में कुछ नहीं कह सकते लेकिन आज जोस्तिती और आपने कहा कि जीतने के लिए नहीं बलकि बीजेपी को हराने के लिए है गांधी परिवार का प्रियंका का यहां पर सामने नहीं आना जिस तरह की लगातार कवाय थी पीके ने कहा आपने स्टाटिजिस्ट को चुना भी लेकिन उसको सुना भी नहीं है जब कव बड़ा निता हो तो बड़ा निता उनके पास कोई ओर दिख नहीं रहा था शीला दिख्षित को लेकरके भी बड़े लंबे समय से असमंजब ड़संश स्पाष't को बहुत लंबा समय करीब दो महीने पहले कन्वे किया गया था कि उनके नाम पर हम विचार कर रहे हैं क्या वो उसके लिए जाने को तयार हैं शीला दिक्षित ने हां कर दे थी इसके बावजूद इनको दो महीने लगे कि अनौस करने में अभी परसों चोथ तक कुछ मेरे जानकर लोगों बता रहे थे आज ही से ऐसमेदके ने यह किया गया गया जी फरेश्व मिष्राजी उत्रप्रदेश की जंता यह तो पूछे की आप से क्यों पूरों उत्रप्रदेश में को कोई नहीं मिला जो आप डिली की मुख्यमंत्री जो 3 बार रही है जो दो हमारे मित्राप के साथ बैठे हैं ये लोग इन्हें क्या किस्ट यदी सीला दिच्छी जी का नाम मुखमंत्री के लिए प्रपोश हुआ तो कांग्रेस पार्टी का ये भी सा था कांग्रेस पार्टी ने प्रपोश किया और जिसको जिसको जिम्मदारी दी कांग्रेस पार्टी ने दी अब कोई राजबबर जी को कह रहा है कि ये पाकिस्तान से आए कोई सिला दिछित को कह रहा है कि ये पंजाबी हैं मैं उन वित्रों से ये काना चाहता हूं कि उन्हें ये बताना चाहिए कि हिंदुस्तान के अंदर जिस महिला का पति जी जात का होता है उसे उस जात का माना जाता है स्वरगी बिनो दिछिद जी थे पति सीला दिछिद जी के उनकी ये पतनी है और राज बबर जी को इन्होंने कहा कि ये पाकिस्तान से आये हैं राज बबर जी OBC जात से आते हैं फरूखाबाद में टूंडला के टूंडल में सोचे जूट और फरेब हमारे हां उत्तर प्रदेश में पूरिवूत्तर प्रदेश में कहा जाता है कि विजे बहादूर पाठक जी आपकी तैयारी अभी थोड़े धीरे चल रही है या फिर आप लोग इंतिजार कर रहे थे कि कॉंग्रिस पहले अपने पत्ते गोले उसक की और का उन्हें किया किया तो राजनेसी तेल में कोई विक्रिया इस्थिती यह विज़ाओ इस तरह कि प्रूद है इनकी समाधवादी पार्टी सरकार के राएम में नीति क्या है विजे बहादूर पाठक साहँ आपकी स्थिती इसाफ और क्या बहुत बड़ाये मेरी स्थिति साफ है हम जानते हैं कि 2012 कि चुँआ में भारती चंटा पाटी सी तीसरी इस्थान पर तीतिति तीसरे असका से पहले आस्तान पर जाने के लिए हमको परिष्रम करना पड़े कारकरतां को प्रियंका गांधी पर दाम पीके चाते थे और कॉंग्रेस पार्टी ने आखिर कार आखिर तक नहीं खेला नहीं लेकर आए क्यों नहीं लेकर आए इस पूरे घटनाकरम के बाद आज जिस तरह की टीम बनाए गई संजर सिंग को जिस तरह से पूरे चुनाव प्रचार समीती का जिम्मेदारी दी गई है इसमें ये भी साफ हो गये कि राहुल गांधी से कहीं ज़ादा प्रियंका गांधी डिसिजन ले रही आज की तारीक में नहीं मैं ऐसा मानने को तैयार नहीं हूँ ये कांगर्स का सोनिया गांधी का डिसिजन है वो प्रियंका गांधी को अभी इस्तेमाल यूपी में नहीं करना चाहती और राहुल गांधी का ये डिसिजन नहीं हो सकता राहुल गांधी इसमें डिसिजन में कोई हिस्सेदार हो वो भी मुझे ऐसा नहीं लगता है लेकिन इस समय सवाल कांगर्स का नहीं है कांगर्स 20 से 40 हो जाएगी ज्यादा से ज्यादा कुछ कांगर्स के लिए बड़ा दाव नहीं है लेकिन सबसे बड़ी समस्याब खड़ी हो गई है बरहमन जब पंजाबी और बरहमन दो चेहरे ले अपर कास्ट का चेहरा देना है और अब उसके लिए और दुविदा हो जाएगी और उसको जल्दी मिरने करना होगा बाकाइदा आमित शाने भी आज अपनी नई टीम बनाने के लिए और उत्तरप्देश की स्ट्राटेजी तैगरने के लिए भी आज दिली में बैठकी की ह है और हो सकता है कल भी संदर में आरेसस की लंबी बैठक चल रही है अलांगी कहा जाता है उनकी तरफ से बार-बार कहा जा रहा है कि इसका चुनाव से कोई नाता नहीं है लेकिन कहा ये भी जा रहा है कि 400 प्रचारक इस समय उतारेगी आरेसस वहां से जमीन पे और 403 सीटे अगर कहें उत्रप्रदेश चुनाव में तो देखना होगा कि ये 400 प्रचारक किस तरह उत्रप्रदेश के लिए फायदे मंद बीजेपी के लिए होंगे उत्रप्रदेश की टीम का एलान बीजेपी ने जो देर की है और अभी तक असमंझस बना हुआ है वो कॉंगरिस की स् कर सामने आता है आप सब का बहुत-बहुत शुक्रिया मुझे माफी चाहती हूं कारेकरम खत्म करना पड़ेगा यहां पर एक छोटी से ब्रेक का वक्त है ब्रेक के बाद भी वापिस आएंगे ख़बरों कुछ और के साथ कि देश की बात बेटियों के सम्मान के बिना अधूरी है आज आपको लेकर चलते हैं पश्चिम बंगाल मिलवाते हैं बागदा गाउं की अंतरा से गाउं की मिट्टी से निकल कर इंडियाज गौट टैलेंट के मंच पर पहुंची कैसे रनर अप रही देखनी लाइक है कहानी अंतरा ने पांच साल की उम्र से एक्रो कॉंटेंप्रेरी डान्स सीखना शुरू किया जिसे इन दिनों पूरे देश ने देखा और सराहा भी अंतरा के माता-पिता किसान है और आर्थी क्रूप से कमसोर तेरे साल की ये बेटी एट्स क्लास की छात्रा है और भविश्य में डान्स का बड़ा सितारा बनना चाहती है ये देश का स्वाभिमान है और हमें इन पर अभिमान है देश की बात में आज मेरे साथ इतना ही लेकिन इस कारिक्रम को अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं प्रदेशी टीन की वेब साइट पर अपने सुझाब दे सकते हैं अपने आस-पास की खबरों को हमसे साच्छा कर सकते हैं इस वक्त मुझे दीजी अनुमती नमस्कार